साथियों, बीते आठ वर्षों में देश ने भगवान विश्वकर्मा की प्रेरणा से अनेक नई योजनाएं शुरू की हैं। श्रम एव जयते, ये हमारी परंपरा को पुनर्जीवित करने के लिए प्रयास है। आज देश एक बार फिर स्किल को सम्मान दे रहा है, Skill Development पर भी उतना ही जोर दे रहा है। इस सदी को भारत की सदी बनाने के लिए बहुत जरूरी है कि भारत के युवा पढ़ाई के साथ ही स्किल में भी उतने ही दक्ष हो। इसी सोच के साथ हमारी सरकार ने युवाओं के कौशल विकास और नए संस्थानों के निर्माण को सर्वोच्च प्राथमिकता दी है। हमारे देश में पहला iti 1950 में बना था। इसके बाद के सात दशकों में करीब करीब दस हजार ITIs बने। हमारी सरकार के आठ वर्षों में देश में करीब करीब पांच हजार नए ITIs बनाए गए हैं। बीते आठ वर्षों में ITIs में चार लाख से ज्यादा नई सीटें भी जोड़ी गई हैं। इसके अलावा देश भर में national skill training institutes, Indian institute of skills और हजारों Skill Development सेंटर्स भी खोले गए हैं। स्कूल स्तर पर Skill Development को बढ़ावा देने के लिए सरकार पांच हजार से ज्यादा स्किल हब्स भी खोलने जा रही है। देश में जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू की गई है, उसमें भी एक्सपीरियंस बेस्ड लर्निंग को बढ़ावा दिया जा रहा है। स्कूलों में स्किल कोर्सेज इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं। ITIs के आप सभी स्टूडेंट्स के लिए सरकार ने एक और फैसला किया है, जिसका लाभ आप सभी को हो रहा है।
दसवीं पास करके iti में आने वाले छात्र छात्राओं को नेशनल ओपन स्कूल के माध्यम से आसानी से बारहवीं पास का सर्टिफिकेट भी मिल रहा है। इससे आपको आगे की पढ़ाई में और ज्यादा आसानी होगी। आपके लिए एक और महत्वपूर्ण निर्णय कुछ महीने पहले ही लिया गया है। अब हमारी सेना में iti से टेक्निकल ट्रेनिंग लेकर निकले युवाओं की भर्ती के लिए विशेष प्रावधान है। यानी अब iti से निकले युवाओं का सेना में भी उनको मौका मिलेगा।